Little Shots RJ Sheetal के साथ।
हाय, मैं हूँ RJ Sheetal और आज की कहानी है विद्या जी की। विद्या जी जिनसे बात करने से पहले भी लोग दस बार सोचते हैं। पहले बहुत साल टीचिंग और उसके बाद पिछले पंद्रह सालों से शहर के रिनाउंड स्कूल में प्रिंसिपल हैं। लोग उनकी बहुत रिस्पेक्ट करते हैं और साथ ही साथ उनसे थोड़ा डरते भी हैं। वो कुछ लोग होते हैं ना जिनके चेहरे पर हमेशा एक ही भाव रहता है। जानना समझना बहुत मुश्किल हो जाता है कि आखिर उनके दिल में चल क्या रहा है। विद्या जी उन्हीं में से एक थी। हर शाम की तरह उस शाम भी वो अपने घर के पास वाले टाउन पार्क में वॉक कर रही थी कि उनका फोन बजा। फोन उनकी छोटी बहन सुषमा जी का था। फोन उठाते ही आगे से आवाज आई, हेलो दीदी, कैसी हैं आप? आप तो कभी फोन भी नहीं करते। सुनिए, मेरे पोते विराज का बर्थडे है और आपको आना है। अगर आपके मन में अपनी बहन के लिए थोड़ा सा भी प्यार है ना, तो आप जरूर आएंगी, मैं आपका इंतजार करूंगी। ये कहकर सुषमा जी ने फोन रख दिया। दरअसल विद्या जी पिछले काफी सालों से कभी किसी पार्टी, किसी गेट टुगेदर में नहीं गए। एक्चुअली पिछले पांच सालों से, जब उनके इकलौते बेटे और हस्बैंड की कार एक्सीडेंट में डेथ हो गई थी, उसके बाद से वो कहीं नहीं जाते सिवाय स्कूल के। लोग कहते हैं कि वो रोई नहीं थी और उसके बाद कभी नहीं रोई। लेकिन इस बार उन्होंने अपने दिल पे पत्थर रखा और अपनी बहन के पोते विराज को आशीर्वाद देने उसके बर्थडे पार्टी में गई। गिफ्ट दिया और चुपके से बस वहां से निकल रही थी कि दरवाजे पर बर्थडे बॉय विराज ने विद्या जी का हाथ पकड़ लिया और बोला, आंटी कहाँ जा रहे हो? देखो ना, सब मेरे बर्थडे में गेम्स खेल रहे हैं, डांस कर रहे हैं, सब खुश हैं। आप मेरे बर्थडे से खुश नहीं हो क्या? आप बोलो तो मैं आपको अपना फेवरेट वाला टॉय दे देता हूँ, और भी बहुत सारे टॉयज हैं मेरे पास, मैं सब दे देता हूँ, फिर आप खुश हो जाएंगी ना। उसे देखकर विद्या जी को उसकी बातें सुनकर अपने बेटे का बचपन याद आ गया और उन्होंने विराज को गले से लगा लिया और बस रोने लगी, रोती गई, जैसे सालों से दबे आंसुओं ने बगावत कर दी हो, जैसे सालों बाद कुछ महसूस हुआ हो दिल को, जैसे सालों से दबा हुआ दर्द आज आंसू बन के बहने लगा हो। विराज ने विद्या जी के आंसू पहुंचे और उनके साथ खेलने लगा। विद्या जी भी एकदम बच्ची बन के विराज के साथ खेलने लगी। कहते हैं ना, जब हम दूसरों की खुशियों में अपनी खुशियां ढूंढने लगते हैं तो अपना दर्द कम होने लगता है।